कैसे हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और आप सभी का स्वागत है Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। हम कर रहे हैं परीक्षाओं की तैयारी और इस तैयारी के सिलसिले में मैं आपको बता दूं कि कक्षा 12वीं के साथ साथ कक्षा 10वीं बोर्ड के लिए सभी विषयों पर हमारे इस प्लेटफॉर्म पर आपको तैयारियां करवाई जा रही हैं। अगर आप चाहें तो हमारा एप्लीकेशन प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं, जहां आपको एडिशनल फीचर्स मिलते हैं जैसे कि short notes, mind map, important questions और वो सारी चीज़ें। अभी हम पढ़ने वाले हैं परमाणु के बारे में। परमाणु, इसके बाद में जो है नाभिक, ऐसे दो चैप्टर हैं जो मिलकर एक यूनिट बनाते हैं, एक इकाई बनाते हैं और इस इकाई में आपको कुल मिला के छह अंक मिलने वाले हैं, जिसमें से तीन अंक के दो प्रश्न पूछे जाएंगे। इस हिसाब से हमको तैयारियां करनी होंगी। आपको क्या आंकिक प्रश्न पूछे जा सकते हैं, क्या आपसे जो है अन्य प्रकार की अपेक्षाएं हैं, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। पेन कॉपी उठा लीजिए और बिल्कुल तैयार हो जाइए, क्योंकि अब हम चालू कर रहे हैं ये चैप्टर। सबसे पहला प्रश्न ये है कि रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल क्या है और रदरफोर्ड परमाणु मॉडल के तीन अभिगृहित लिखिए। 2020 और 2022 दोनों वर्षों में पूछा गया यह प्रश्न है और यह आपको तीन अंक देता है। उस हिसाब से हमको उत्तर लिखने पड़ेंगे। सबसे पहले क्योंकि हम जो है इसका फास्ट ट्रैक रिवीजन वीडियो लेकर नहीं आ रहे हैं, तो आपको मैं जानकारी दे दूं कि यदि आप हमारे एप्लीकेशन में आएंगे तो आपको फुल लेंथ पूरे चैप्टर की वीडियोस यहां पर मिल जाएंगी। लेकिन समय की प्रासंगिकता को ध्यान में रखते हुए हम सिर्फ पूर्व प्रश्न पत्रों से ही प्रश्न हल कर रहे हैं। यहाँ इस चैप्टर में हम लोगों ने देखा था कि रदरफोर्ड एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने सोने की परतें यानी कि सोने की बहुत पतली पन्नी या फिल्म ले ली और इसके आसपास जो है फोटोग्राफिक प्लेट लगाकर जो है इस पर अल्फा किरणों की बौछार की। अल्फा किरणों की बौछार करने पर उन्हें जो जो प्रेक्षण मिले उन प्रेक्षणों के आधार पर इन्होंने कुछ अभिगृहित दिए थे। अब ये प्रेक्षण क्या थे? ये प्रेक्षण ऐसे थे कि जो है आप मान लीजिए कि ये परमाणु इस प्रकार से व्यवस्थित हैं और इन परमाणुओं के बीच से आपको जो है अल्फा की किरणें जो है गुजारनी है। इनमें से बहुत सारी अल्फा की किरणें जो हैं वह बिना विचलित हुए सीधे निकल गई, लेकिन कुछ अल्फा की किरणें जो है वह एक विशेष कोण पर अपने मार्ग से विचलित हुई और बहुत ही कम ऐसी अल्फा किरणें थीं जो लौटकर अपने ही रास्ते पर वापस आ गईं। इस आधार पर उन्होंने बहुत सारी गणितीय गणनाएं की और इसके बाद में जो है कुछ अपने हाँ रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर किए। इन रिजल्ट्स के आधार पर उन्होंने परमाणु के आंतरिक इस आंतरिक स्ट्रक्चर की जो है परमाणु के जो है आंतरिक संरचना की व्याख्या की। ये व्याख्या कुछ इस प्रकार है। उन्होंने देखा कि बहुत सारे आ, बहुत सारे अल्फा कण जो है वो बिना विचलित हुए सीधी रेखा में निकल जाते हैं और इससे पता चलता है कि मूलतः एक परमाणु अंदर से खोखला होता है। उसके बाद में उन्होंने बताया कि बहुत ही कम ऐसी अल्फा किरणें होती हैं, आठ हज़ार में से एक ऐसी जो है अल्फा किरणें होती हैं जो अपने ही मार्ग पर वापस लौट जाती हैं। इससे पता चलता है कि पहली बात यह है कि जो जो परमाणु है उसका सबका सब धनात्मक आवेश उसके केंद्र में स्थित हो, होता है और दूसरी बात यह है कि यह आवेश बहुत ही छोटी जगह में एकत्रित होता है जिसे हम परमाणु का नाभिक कह सकते हैं। इसके बाद में इन्होंने यह भी बताया कि परमाणु के आकार से लगभग दस की घात पाँच गुना जो है छोटा नाभिक का आकार होता है। इसका मतलब ये है कि यदि आप मान लें कि एक मीटर, एक घन मीटर का जो है हम लोग अगर नाभिक की कल्पना करें तो उस नाभिक के अनुपात में जो जो पूरे परमाणु का आकार होगा वह करीबन दस हजार, दस हजार मीटर की लंबाई का जो है मतलब दस की घात पाँच, दस की घात, दस की घात पाँच, और यहाँ पर देखेंगे तो जो है लगभग सौ किलोमीटर की त्रिज्या का, लगभग सौ किलोमीटर की त्रिज्या का जो है परमाणु होगा। उसके अंदर के नाभिक का आकार सिर्फ एक घन मीटर होगा। तो ये जो है हम लोगों ने समझा। अब हम आगे क्या देखते हैं कि इन्होंने क्या कहा कि परमाणु के केंद्र में जो है सारे के धनात्मक आवेश केंद्रित होते हैं, जिन्हें हम उनका नाभिक कहते हैं। दूसरा कि नाभिक का जो है आकार वो बहुत छोटा होता है, उसकी जो है उसके आकार का अनुपात लगभग दस की घात पाँच होता है, मतलब ये बहुत ज़्यादा छोटी क्वांटिटी है। इसके बाद में एक परमाणु मुख्य रूप से या मूल रूप से जो है उदासीन होता है। इसका मतलब जितने भी धनात्मक आवेश हैं वह केंद्र पर स्थित हैं, तो जितने ऋणात्मक आवेश हैं वह नाभिक के बाहर जो है हम पाए जाएंगे। फिर उन्होंने कहा कि ये जो इलेक्ट्रॉन है या जो जो ऋणात्मक आवेश हैं वह एक जगह स्थिर नहीं होते, बल्कि वृत्ताकार मार्ग में लगातार जो है विचरण करते रहते हैं या लगातार घूमते रहते हैं। ठीक है, तो इन्होंने इस प्रकार से परमाणु की आ, संरचना के बारे में बातें की। ठीक है, इसके बाद में इस चैप्टर में जो और पढ़ने वाली चीज़ है वो ये है कि हम जो है यहाँ पर इनके संवेग या इनकी गतिज ऊर्जा का की गणना करते हुए ये बता सकते हैं कि वो एक एक अल्फा पार्टिकल जो किसी भी गति से गतिशील हो वह अधिकतम किस दूरी तक नाभिक के करीब पहुंच सकता है, जिसके बाद वह या तो विचलित हो जाएगा या अपने ही रास्ते में वापस हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको कहाँ मिलेगी, फुल लेंथ वीडियो आपको मिलेगा हमारे एप्लीकेशन में, वहाँ से जाकर आप इसको डिटेल में भी पढ़ सकते हैं। आगे पढ़ेंगे और बोर के परमाणु मॉडल की जो है प्रमुख विशेषताएं जो है ये बताना है, 2022 का प्रश्न है और ये 2020 में भी पूछा गया था। नील्स बोर ने जो है रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल में कुछ कमियां निकाली और उन कमियों के आधार पर एक नया परमाणु मॉडल दिया। अब ये परमाणु मॉडल क्या था, इन्होंने कहा कि रदरफोर्ड भैया सही बोल रहे हैं, सारा का सारा धनात्मक आवेश केंद्र पर और ऋणात्मक आवेश उसके आसपास गति कर रहा है, जिन्हें हम इलेक्ट्रॉन कहते हैं। लेकिन इलेक्ट्रॉन जब गति करते हैं तो वह किसी भी रैंडम कक्षा में जो है गति नहीं कर रहे होते हैं, ये एक निश्चित ऊर्जा की गोलाकार रास्ते में जो है गति करते हैं, जिन्हें हम कक्षाएं कहते हैं। उसके बाद में उन्होंने बताया कि जो है किसी भी इलेक्ट्रॉन का जो है जो संवेग होता है या जो है मोमेंटम होता है वह एन एच बटा दो पाई, यह जो है एक मतलब ये एक शर्त है। ऐसे मतलब त्रिज्या का चुनाव करते समय वह उसी कक्षा में जो है इलेक्ट्रॉन गति कर पाएगा जो N H by two pi का जो है शर्त को जो है पूरा करते हैं। यहाँ पर एच जो है वो प्लैंक कांस्टेंट है और इसको एन को हम जो है कहते हैं प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। ये क्वांटम संख्या है और इसका मान एक, दो, तीन कुछ भी हो सकता है और इस हिसाब से जो है हम त्रिज्याएं निर्धारित कर सकते हैं। उसके बाद में इन्होंने कहा कि ये जो कक्षाएं हैं इनमें ऊर्जा का मान सेम होता है, यानी कि एक निश्चित ऊर्जा का मान होता है, और जब इलेक्ट्रॉन जो है वह बाह्य ऊर्जा कक्षक से आंतः मतलब आंतरिक ऊर्जा कक्षक में गति करते हैं तो इन दोनों की ऊर्जा के अंतर के बराबर ऊर्जा वो जो है आ, विकिरित कर देते हैं, मतलब जो है इसमें विकिरण होता है और ये जो है प्रकाश के रूप में बाहर निकलता है। ये बातें हम लोगों ने पहले भी बहुत बार की हैं। तो जब आप ऊर्जा बढ़ाएंगे तो एक इलेक्ट्रॉन ऊर्जा जो है वो ग्रहण करेगा और उच्च ऊर्जा कक्षक में चला जाएगा। जब वो उच्च ऊर्जा कक्षक से वापस आएगा तो जो भी ऊर्जा का अंतर होगा उसके बराबर विकिरण के रूप में प्रकाश जो है विकिरित कर देगा। ठीक है, तो ये जो है बोर का परमाणु मॉडल हो गया, हम लोगों ने इसके बारे में भी समझा। अब हम जो है बात करते हैं हाइड्रोजन की परमाणु की बामर श्रेणी में। अब देखिए यहाँ पर जो है अगर हम सूत्रों की बात करें तो हमको जो है सूत्र का जो है यहाँ पर क्या मिलता है, एक बटा लैम्डा बराबर आर गुणा एक बटा ए ऋण एक, ए का वर्ग ऋण एक बटा एन का वर्ग, ये जो है एक कॉमन सूत्र है। अब यहाँ पर जो है ए का मान क्या क्या हो सकता है, तो ए का मान यदि एक हो तो कौन सी सीरीज है, ए का मान दो हो तो कौन सी सीरीज है, ए का मान तीन हो तो कौन सी सीरीज है, चार हो तो कौन सी सीरीज है और पाँच हो तो कौन सी सीरीज है। तो मैं आपको एक शॉर्टकट याद याद रखने के लिए बता देता हूँ। 2019 और 2021 का प्रश्न है। एक, आ, एक लाइन में, एक लाइन में दो बाजू में और तीन पीछे। तो अब जो है आप इसको बस याद रख लीजिए, आपका जो है काम हो जाएगा। क्या एक लाइन में दो बाजू में तीन पीछे हमारे नेताजी ऐसे हैं। लाइन में से जो है हो गया हमको लाइमन सीरीज, बाजू में से हो गया बामर सीरीज और पीछे से हो गया पाश्चन सीरीज। तो जब जो है आप एक का ए का मान एक रखेंगे तो आपको लाइमन सीरीज मिलेगा, जब ए का मान दो रखेंगे तो जो है आपको बामर सीरीज मिलेगा और यहाँ पर ए का मान तीन रखेंगे तो आपको पाश्चन सीरीज मिलेगा। और इससे जो है हम ये जो है भाई ये जो है एक नियतांक है। अब जो है यहाँ पर जो है आप तरंग दैर्ध्य किस तरंग दैर्ध्य की प्रकाश किरणें जो है उसका जो है विकिरण होगा ये जानने के लिए आप जो है यहाँ पर नाम रख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए क्या पूछ रहा है, बामर श्रेणी पूछ रहा है, मतलब ए का मान क्या हो गया, ए का मान हो गया, ए का मान हो गया दो, ए का मान हो गया दो बामर सीरीज के लिए। और यहां से जो है आप सूत्र लिख सकते हैं एक बटा लैम्डा बराबर आर गुणा एक बटा दो का वर्ग ऋण एक बटा एन का वर्ग। अब यहाँ पर जो है जब आप जो है देखेंगे कि सबसे बड़ा तरंग दैर्ध्य और सबसे छोटा तरंग दैर्ध्य किस परास का होता है, तो यहाँ जब यहाँ पर जो है आप मान रखेंगे तो सबसे बड़े तरंग दैर्ध्य के लिए अगर n का मान जो है हम अनंत ले लेंगे तो जो है यहाँ पर ये पूरी क्वांटिटी शून्य हो जाएगी और हमको सबसे बड़ा तरंग दैर्ध्य मिलेगा एक बटा लैम्डा बराबर आर बटा दो का वर्ग। इस तरीके से जो है यहाँ पर हमको जो है कुछ मान मिलते हैं। और अगर जो है सबसे छोटे तरंग दैर्ध्य की बात करें तो n का मान जो है अगर हम तीन ले लेते हैं, दो से बड़ा तीन है, तो n का मान अगर तीन ले लेंगे तब हमको जो है सबसे छोटे तरंग दैर्ध्य का परास मिल जाएगा। अब जो है यहाँ पर हमको देखना है कि ये जो तरंग दैर्ध्य का परास है वह कितना है, ठीक है। तो बामर श्रेणी में जो है हमको पता है कि n का मान तीन लेने पर पैंसठ तिरसठ पैंसठ तिरसठ एंगस्ट्रॉम ये इस परास में जो है हमको तरंग दैर्ध्य मिलता है। और बामर सीरीज में अनंत लेने पर छत्तीस छियालीस इस छत्तीस छियालीस एंगस्ट्रॉम इस परास में जो है हमको तरंग दैर्ध्य मिलता है। अब आपको जानना है कि इस तरंग दैर्ध्य का जो है परास जो है वह किस श्रेणी में आता है। तो भाई आपको जो है यहाँ पर यह भी पता होना चाहिए कि इस तरंग दैर्ध्य की जो है जो स्पेक्ट्रम दृश्य दृश्य प्रकाश में पड़ती हैं। अब दृश्य प्रकाश के लिए जो है हमारे पास में जो है शर्तें कैसी हैं। तो दृश्य प्रकाश के लिए जो है मैं आपको बता दूं कि हम लोग 4000 एंगस्ट्रॉम से लेकर के 7500 एंगस्ट्रॉम तक दृश्य प्रकाश का स्पेक्ट्रम होता है और यह ये क्या है, यह तरंग दैर्ध्य है। तो 2021 और 19 दोनों में पूछा गया प्रश्न है। आगे चलेंगे, अब हमसे जो है पूछा जा रहा है कि पाश्चन श्रेणी में हाइड्रोजन परमाणु के, तो सबसे पहले सूत्र लिखना है और पाश्चन कहाँ आता है तो फिर से याद करेंगे हम लोग, एक लाइन में, दो बाजू में और तीन पीछे। तो पाश्चन श्रेणी में जो है हमको P का मान क्या रखना पड़ेगा, पाश्चन श्रेणी में P का मान रखना पड़ेगा ती, तीन। तो यहाँ पर हो जाएगा एक बटा लैम्डा बराबर आर गुणा एक बटा तीन का वर्ग ऋण एक बटा एन का वर्ग। इसमें भी जो है अधिकतम के लिए एन का मान शून्य रखने पर एक बटा लैम्डा जो है आर बटा तीन का वर्ग यानी आर बटा नौ मिल जाएगा। और अगर जो है हम लोग न्यूनतम मान के बारे में सोचे तो यहाँ पर एन का मान चार रख देने से जो है हमको सूत्र मिल जाता है। अब पाश्चन श्रेणी है तो पाश्चन श्रेणी का जो है हमको परास की जो है गणना करनी है। तो यहाँ पर जो है हमको 8204 और 18752, मतलब जो है लैम्डा का मान जो है 18752 एंगस्ट्रॉम से लेकर लैम्डा का मान 8204 एंगस्ट्रॉम तक मिल जाता है। हम लोगों ने क्या देखा था कि 7500 एंगस्ट्रॉम तक जो है हमको दृश्य प्रकाश मिलता है। इससे अधिक होने पर जो है हमको क्या मिलेगा, इससे अधिक होने पर हमको यूवी यानी कि पराबैंगनी प्रकाश की किरणें मिलेंगी। तो जो है ये हमको कहाँ दिखाई देता है, पाश्चन श्रेणी जो है हमको पराबैंगनी रेंज में दिखाई देता है। 2021 और 2019 में पूछा गया यह प्रश्न है। ठीक है, अब इसके बाद में जो है ये हम तीनों प्रश्नों का उत्तर दे चुके हैं। आगे बात होती है लाइमन श्रेणी की। यहाँ पर पाश्चन श्रेणी में जो है हम लोग आ, इस, इसकी बात किए थे, लाइमन श्रेणी में जो है हम बात करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई, एक लाइन में, दो बाजू में और तीन कहाँ पीछे। तो इस तरीके से जो है हमको लाइमन श्रेणी के लिए ए इसका मान मिलता है एक बटा लैम्डा बराबर एक आर गुणा एक बटा एक का वर्ग ऋण एक बटा एन का वर्ग। इसमें अधिकतम के लिए एन का मान अनंत और न्यूनतम के लिए एन का मान दो रखने पर हमें स्पेक्ट्रम मिलेगा। अब सबसे बड़ा और सबसे छोटा जो स्पेक्ट्रम है वह किस परास का मिलेगा, तो यहाँ पर जो है 1215 से लेके 912 एंगस्ट्रॉम तक, तो हमको जो है 912 जो है सबसे छोटा परास मिल रहा है और 1215 जो है वह सबसे जो है बड़ा परास मिल रहा है। यहाँ पर जो है 912 और 1215 यह किस श्रेणी का है? तो हम लोगों ने अभी क्या देखा था कि भाई 4000 से जो है 7500 तक जो है ये क्या है, 4500 से 7500 तक दृश्य प्रकाश है। इससे तरंग दैर्ध्य बढ़ाने पर जो है हमें अल्ट्रावायलेट मिल रहा है। इससे कम तरंग दैर्ध्य वाली श्रेणी में जो है हमको क्या मिलेगा, यहाँ पर जो है हमको अवरक्त किरणें मिलेंगी। क्या मिलेंगी? अवरक्त, अवरक्त किरणें मिलेंगी। ठीक है, अब बोर के परमाणु मॉडल की क्या कमियां हैं ये हमको जानना है। तो बोर के परमाणु मॉडल की मुख्य कमियां ये हैं कि पहली बात ये है कि बोर ने जो है जब ये बताया कि जो, अ, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन या फिर हीलियम ये जो परमाणु हैं इनमें जो है प्रकाश का जो है, अ, जो उत्सर्जन होता है, प्रकाश का जो उत्सर्जन होता है, तो इसके कारण हमको स्पेक्ट्रम रेखाएं नज़र आती हैं। ये स्पेक्ट्रम रेखाएं जो है एक विशेष तरंग दैर्ध्य के कारण जो है, अ, तरंग, तरंग दैर्ध्य की किरणों को अ-, अवशोषित या फिर उत्सर्जित करती हैं। ठीक है, अब इन्होंने जो है ये जानकारियाँ सिर्फ हाइड्रोजन और हीलियम के लिए दी, इससे अधिक परमाणुओं के लिए इनकी ये व्याख्या जो है वह काम की नहीं थी। दूसरी बात क्या है कि इन स्पेक्ट्रम, अ, रेखाओं को जब जो है हम लोगों ने सूक्ष्मदर्शी से देखा तो इनके आजू-बाजू जो है, अ, और भी, अ, स्पेक्ट्रम रेखाएं नजर आई और इन स्पेक्ट्रम रेखाओं के बारे में इन्होंने कोई भी व्याख्या नहीं की थी। मतलब यह है कि जो मोटे तौर पर स्पेक्ट्रम रेखाएं दी थी उनके बारे में इन्होंने व्याख्या की, लेकिन जो है और बारीक जा-, जानने पर इनके आजू-बाजू जो स्पेक्ट्रम रेखाएं थी उनके बारे में ये नहीं बता पाए। तीसरी बात क्या है कि इन्होंने जिन भी स्पेक्ट्रम रेखाओं के बारे में जो है चर्चा की है, ये सारी की सारी रेखाओं के साथ में क्या था कि ये इन, ये जो स्पेक्ट्रम रेखाएं हैं इनकी तीव्रता अलग-अलग थी और इन तीव्रताओं के अंतर का कारण ये नहीं बता पाए, बोर के परमाणु मॉडल की व्याख्या हो गई। ठीक है, तो ये 2020 का प्रश्न था और इस बारे में भी हम लोगों ने चर्चा कर ली है। इसके बाद में जो है आ, आपको जो है और भी कुछ जानना है तो ये केवल PYQ सीरीज थी, पूरे डिटेल में हमारे चैप्टर्स जो हमारे एप्लीकेशन में अवेलेबल हैं। अगर आप चाहें तो प्ले स्टोर से आप मुफ्त में ये एप्लीकेशन इंस्टॉल कर सकते हैं और उसके बाद में वहाँ पर आपको हमारी डिटेल कक्षाएं भी मिल जाएंगी। हम मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ में, और तब तक के लिए धन्यवाद।